हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। तो आज का हमारा यह वीडियो सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित है, जिसका फर्स्ट और सेकंड पार्ट मैंने पहले ही अपलोड कर दिया है। अगर आपने नहीं देखा है तो आप उसे देख लीजिए, और यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियो आप देख सकें। फ्रेंड्स, इसी के साथ बढ़ते हैं हम अपने पहले क्वेश्चन की तरफ। मोहनजोदड़ो कहाँ स्थित है? मोहनजोदड़ो कहाँ स्थित है? तो दोस्तों इसका सही आंसर है डी, मोहनजोदड़ो सिंध में स्थित है। और दोस्तों मोहनजोदड़ो सिंधु सभ्यता का एक प्रमुख नगर था और यह स्थित कहाँ है? तो दोस्तों यह सिंधु प्रांत के लरकाना जिले में स्थित है। अगला सवाल, सिंधु घाटी सभ्यता की पहचान निम्न से है। सिंधु घाटी सभ्यता की पहचान निम्न से है। तो दोस्तों इसका सही आंसर है सी, शहर योजना प्रणाली। सिंधु घाटी सभ्यता की पहचान शहर योजना प्रणाली से है। और दोस्तों सिंधु घाटी में चौड़ी सड़कें एक दूसरे को लंबवत काटती थी। मकान पक्की एवं कच्ची ईंटों से बनाए जाते थे। नली एवं सफाई की भी व्यवस्था जो थी वह बहुत ही उत्तम थी। दोस्तों अगला सवाल, किस पशु के अवशेष सिंधु घाटी सभ्यता में प्राप्त नहीं हुए? प्राप्त नहीं हुए हैं। तो दोस्तों इसका सही आंसर है सी, शेर। और दोस्तों मोहनजोदड़ो से प्राप्त एक सिर पर तीन मुख वाले देवता पशुपतिनाथ की मूर्ति प्राप्त हुई है। उनके चारों ओर हाथी, गेंडा, चीता एवं भैंसा विराजमान है, परंतु इस सिंधु घाटी सभ्यता में शेर का कोई अवशेष नहीं मिला है, इसलिए इसका सही आंसर है सी। अगला सवाल, हड़प्पा कालीन के लोगों को किसकी जानकारी नहीं थी? किसकी जानकारी नहीं थी? तो दोस्तों इसका सही आंसर है बी, लोहा। दोस्तों हड़प्पा कालीन के लोगों को सोना, चांदी, तांबा, कांसा तथा सीसा का ज्ञान था। हड़प्पा कालीन स्थलों की खुदाई में गेहूं तथा जौ के दाने मिलते हैं, किंतु किंतु सिंधु सभ्यता के लोगों को लोहे का ज्ञान प्राप्त नहीं था। आगे बढ़ते हैं, हड़प्पा कालीन स्थलों में अभी तक किस धातु की प्राप्ति नहीं हुई है? तो दोस्तों इसका सही आंसर है डी, लोहा। तो दोस्तों अभी तक हड़प्पा कालीन स्थलों से लोहा की कोई प्राप्ति नहीं हुई है, इसलिए इसका सही आंसर है डी, लोहा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, हड़प्पा के काल का तांबे का रथ किस स्थान से प्राप्त हुआ था? दोस्तों इसका सही आंसर है बी, दैमाबाद से प्राप्त हुआ था हड़प्पा काल के तांबे का रथ। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, हड़प्पा की मिट्टी के बर्तन पर सामान्यतः किस रंग का उपयोग हुआ था? तो दोस्तों इसका सही आंसर है सी, लाल रंग का उपयोग हुआ था। तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों, हड़प्पावासी किस वस्तु के उत्पादन में सर्वप्रथम थे? तो दोस्तों इसका सही आंसर है सी, कपास। आ, क्योंकि हड़प्पावासी कपास के उत्पादन में सर्वप्रथम थे, क्योंकि सबसे पहले इन्होंने ही आ, कपास का उत्पादन किया था। तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों, सिंधु सभ्यता के सर्वाधिक पूर्वी पुराण स्थल कौन सा था? तो दोस्तों इसका सही आंसर है ए, आलमगीरपुर। और दोस्तों यह वर्तमान में कहाँ स्थित है? तो यह वर्तमान में उत्तर प्रदेश के मेरठ जिला में स्थित है और इंदन नदी के किनारे बसा हुआ है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, सिंधु घाटी सभ्यता अनार्य सभ्यता थी क्योंकि यह एक शहरी सभ्यता थी। सही आंसर है बी।
और दोस्तों, अनार्यों का संबंध शहरी सभ्यता से रहा है, जबकि आर्यों का संबंध केवल ग्रामीण सभ्यता से रहा है। और इससे यह स्पष्ट होता है कि सिंधु घाटी सभ्यता अनार्य सभ्यता थी। तो दोस्तों, इसी के साथ हमारा यह वीडियो समाप्त होता है। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।